A very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का EducationKey86 में और रुख करते हैं एक नई नोटिफिकेशन अपडेट की तरफ, जहां पे बम्पर वैकेंसी निकाली गई है दोस्तों स्वास्थ्य विभाग की तरफ से। आप सभी छात्र, ऑल इंडिया अपडेट है ये वैकेंसी। मैं आपको बता दूं कि किसी भी राज्य से आप आते हैं, आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि इतनी बड़ी वैकेंसी इस विभाग में पहली बार अपडेट की गई है। तो चलिए मैं सीधे आपको इसकी वैकेंसी अपडेट पे ले चलता हूं। दोस्तों हम हैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। ये जो वैकेंसी निकाली गई है द द नेशनल हेल्थ मिशन की तरफ से अपडेट की गई है और ये सीएचओ की वैकेंसी है। सीएचओ यानी कि कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की वैकेंसी है। जो भी इच्छुक उम्मीदवार है इसके लिए आवेदन कर सकता है और कर सकती हैं। जी हाँ, सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी जिसको हम लोग कहते हैं सीएचओ, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर, जिसके लिए कुल 4000 पदों की वैकेंसी निकाली गई है। आवेदन करने के लिए जो प्रोसेस है दोस्तों आप यहां से चेक कर सकते हैं। इसके लिए जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है आप यहां से देख सकते हैं। इस पैरा में लिंक भी यहां पे एक्टिवेट हो चुका है। आप छात्र यहां पे आवेदन कर सकते हैं क्लिक करके। यहां पे 2 तारीख से लेकर 13 दिसंबर तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। डिटेल नोटिफिकेशन यहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके बारे में हम अब आपको जानकारी देने जा रहे हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखेंगे और जो भी इच्छुक उम्मीदवार हैं, अगर आप एलिजिबल हैं तो कंप्लीट वीडियो देखें और शेयर जरूर कर दीजिएगा, हो सकता है कि किसी का भला हो जाए। तो अगर हम बात करें दोस्तों यहाँ पे इस डिटेल नोटिफिकेशन को लेकर, इसके गाइडलाइंस को लेकर, क्या होगा सिलेक्शन प्रोसीजर इस RICRUITMENT में, कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर का जो RICRUITMENT निकाला गया है इसके साथ और कौन सा इंटीग्रेटेड कोर्स चाहिए इसके बारे में, और साथ ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन प्रोसेस क्या होगा यहाँ पे, इन सब के बारे में जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। कुल पदों की वैकेंसी 4000 है और ये कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है। मैं आपको पहले बता दूं, सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी का जो पोस्ट है, सीएचओ का जो पोस्ट है, ये कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी है। लेकिन आपका काम अच्छा रहा तो आपका ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये बढ़ाया भी जा सकता है। This part of the initiative under the Ayushman Bharat scheme, Bharat सरकार की ये वैकेंसी के तहत ही आएगी, जो कि आयुष्मान भारत सरकार योजना चल रही है दोस्तों। लेकिन ये जो वैकेंसी है निकाली गई है उत्तर प्रदेश की तरफ से। आप जहां से भी हैं, जिस भी स्टेट से हैं, आप आवेदन कर सकते हैं। मैं आपको फिर से बता दूं कि सीएचओ की RICRUITMENT है दोस्तों यहाँ पे, और work coordination, work coordination with the primary health care की टीम ये बनाई जाती है यहाँ से। अब बात करते हैं इस वैकेंसी को लेकर। नेशनल हेल्थ मिशन उत्तर प्रदेश की तरफ से इसके लिए 4000 कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी निकाली गई है, जो कि कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर का यह वैकेंसी है। आप छात्र यहाँ पे जनरल कैटेगरी से आते हैं तो 1600 सीट है, ईडब्ल्यूएस से आते हैं तो 400, ओबीसी से आते हैं तो 1080 और एससी से हैं तो 840, एसटी से हैं तो 80 और पीडब्ल्यूडी छात्र हैं तो 160। टोटल वैकेंसी यहाँ पे देखें तो 4000 पदों की कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की ये वैकेंसी है दोस्तों। लेकिन ऑल इंडिया वैकेंसी है तो आप अदर स्टेट से आते हैं तो आप जनरल कैटेगरी के लिए आवेदन करेंगे और वहां फाइट करेंगे।
अब इस फॉर्म को भरने के लिए कोई आपसे फीस चार्ज भी नहीं लिया जा रहा है, तो आप बिल्कुल मत घबराइएगा, कोई फीस चार्ज नहीं है। अगर आप एलिजिबल हैं तो आवेदन कीजिएगा, चाहे किसी भी कैटेगरी में, जनरल में है, ओबीसी में है, एससी एसटी में है या किसी भी कैटेगरी में, आपसे फीस चार्ज नहीं लिया जा रहा है, ठीक है। अब candidate belong to OBC NCL and EWS category and claim the benefit of the same must upload their जो रिक्वायर्ड ओबीसी सर्टिफिकेट होता है एनसीएल का या ईडब्ल्यूएस है तो उसका सर्टिफिकेट जो होता है ऑन द प्रिस्क्राइब फॉर्मेट, जो कि एक्सेंचर 1 में और 2 में आपको दिया गया है, है ना, ओबीसी एनसीएल का और ईडब्ल्यूएस के लिए। Duly approve from the competent authority not older than the 1/4, यानी कि जो आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए 1 अप्रैल 2022 से पहले का होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। और must obtain the before the last date of online submission of application 1/4/2022 to last date of the online. अच्छा, ये 1 अप्रैल 2022 से लेकर लास्ट डेट तक, जो कि फॉर्म भरने का लास्ट डेट है, उसके बीच का ही होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। And the same shall be produced by the candidate at the time of the document verification. और यही सारे डॉक्यूमेंट जो है आपको लेकर आना है, क्योंकि ये आपको अपलोड भी करना है डॉक्यूमेंट्स, और ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय यही डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाना होगा जहां पे इसको वेरीफाई किया जाएगा। Candidate should upload the certificate of the principal of the concerned institute regarding the integration of the middle level health provider. देखिए यहाँ पे आपने जो कोर्स किया है, एक तो आपका जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है वो बीएससी होना चाहिए नर्सिंग में, प्लस आपने जो इंटीग्रेटेड कोर्स किया है उसको भी आपको यहाँ बताना होगा दोस्तों, ये आपका मैंडेटरी है, ध्यान रखिएगा। मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से कैटेगरी में आपको यहाँ पे आवेदन करना है। फिलहाल देखिए यहाँ पे आपको डेट जो दिया गया है 2/12 से लेकर 13 दिसंबर तक आप आवेदन कर सकते हैं, जो भी छात्र इसके लिए इच्छुक उम्मीदवार हैं। अब ये जो है कुछ नोट्स दिए गए हैं जो कि आपके सिलेक्शन प्रोसीजर को लेकर, RECRUITMENT प्रोसेस को लेकर अपडेट किए गए हैं। जैसे कि candidate should be read the instruction carefully before the making entry the selecting option for the filling application form. आप लोग थोड़ा सा अच्छे से पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही अपना जो सारा डिटेल यहाँ से भरिएगा। देखिए candidate in their own interest advise not wait till the last date time and the register there the application will be within the time. जो भी आपका रजिस्ट्रेशन है होने वाला है वो समय से पहले कर लीजिएगा। National health mission shall not be held responsible, उसके लिए अगर आपने छोड़ देते हैं तो कोई दिक्कत, वो आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेता है। लास्ट मिनट तक भी आपके लिए यहाँ पे लिंक एक्टिव रहेगा, लेकिन उससे पहले ही आप आवेदन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। और candidate who already working in CHO, जो उत्तर प्रदेश में काम कर रहे हैं कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर को लेकर, इज नॉट एलिजिबल, वो नहीं होंगे यहाँ पे इस पोस्ट के लिए eligible. Candidate who is working CHO in other state and shall submit NOC issue from the competent authority of the time DPT। तो देखिए यहाँ पे एक चीज बता दें आपको कि जो भी सीएचओ के लिए अदर स्टेट में काम कर रहे हैं छात्र, वो आवेदन कर सकते हैं, बट उनके पास जो है एनओसी होना चाहिए कि आपने वो जॉब क्यों छोड़ा वहां पे, ठीक है। तो ये हो गया प्रोसेस एक तो यहाँ पे। और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट की बात की गई है, candidate is being advise to apply the list 7 days prior to the last date of submission of the online application form concerned district with the self hand written application with the valid mobile number and the aforesaid experience certificate in the same mobile number should be used while filling the application form. Candidate also ensure that the obtained experience certificate in the time of the filling application form. Failure of the same shall be the responsibility of the candidate and NHM shall be not held responsible for the same and the recruitment drive not be affected due to this failure. देखिए आपसे बोला जा रहा है कि आप जो है अपना जो सर्टिफिकेट लगाएंगे एक्सपीरियंस का, ये 7 दिन पहले आपको वहां से जॉब छोड़े हुए रहना चाहिए, ध्यान रखिएगा। दूसरी चीज़ यहाँ पे ये भी आपको बताना है कि जो सर्टिफिकेट आप लगा रहे हैं अपने एक्सपीरियंस का, है ना, वो कंप्लीट होना चाहिए, है ना। ऐसा नहीं कि आप कहीं जॉब कर रहे हैं फिर यहाँ पे एग्जाम दे रहे हैं, ज्वाइनिंग के समय आपको मतलब ये सारी चीज़ आपको यहाँ बताई गई है। फॉर्म भरने से पहले अपना वही मोबाइल नंबर डालना है जो कि आप वहाँ जॉब में दिए हुए हैं, और जिस कंसर्न डिस्ट्रिक्ट में आप जॉब कर रहे हैं वहाँ से सेल्फ हैंड रिटन में आपको एप्लीकेशन भर के भी आपको वहाँ पे देना होगा एनओसी लेने के लिए। ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं। फिलहाल जो एक्सपीरियंस Eligibility की बात करते हैं हम लोग यहाँ पे आते हैं। क्वालिफिकेशन मांगा गया है दोस्तों यहाँ पे बीएससी नर्सिंग प्लस में with integrated curriculum of the certificate कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर health of for nurse CCHHN कहते हैं इसको, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। और ये जो कोर्स है दोस्तों, ये इंटीग्रेटेड कोर्स जो है, ये सर्टिफिकेट इसका होना चाहिए आपके पास कम्युनिटी, कम्युनिटी हेल्थ फॉर नर्सेज के लिए, for the Indian nursing council, state council, nursing council में रजिस्टर भी होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। और ये 2020 onward shall be eligible to apply, यानी कि 2020 वाले जो हैं यहाँ पे उसके बाद वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। जो लोग यहाँ पे CCHN यानी कि कम्युनिटी हेल्थ फॉर नर्स के कोर्स कर रखे हैं इंटीग्रेटेड में बीएससी के साथ, ध्यान रखेंगे। Less than 35 year of age आपका होना चाहिए, 35 साल से कम का उम्र होना चाहिए। ये एज डेट ऑफ क्राइटेरिया का यहाँ पे डेट दिया गया है। Candidate must be register as the nurse midwives, UP nurse midwife council, यहाँ पे आपका जो है रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, जो तो ही आप यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। In case uploading the registration slip, uh, candidate shall submit the registration certificate within the 3 month from the date of the issues of appointment letter. यानी कि 3 महीने तक जो है आप यहाँ पे अपना अपॉइंटमेंट लेटर मिलने से पहले तक जो है आपको अपना रजिस्ट्रेशन जो है स्लिप सबमिट करना होगा। यहाँ से जिस काउंसिल से आप लोगों ने अपना रजिस्ट्रेशन कराया है उसका यहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा। तो ये हो गया क्राइटेरिया दोस्तों Eligibility का। अ, यहाँ पे फॉर्म को कैसे भरना है उसके बारे में अपडेट दिया गया है पैरा नंबर 3 पे। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर ले यहाँ पे दोस्तों, तो Before applying candidate should the ensure that the fulfil of the eligibility criteria candidate shall be subject to the verification of the detail document. मतलब आपको ये पहले थोड़ा सा वेरीफाई कर लेना होगा, जो भी क्राइटेरिया है यहाँ पे दिया गया उस क्राइटेरिया में आप फुलफिल करते हैं, जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने डाले हैं उसको भी फुलफिल करते हैं, तो ये एक प्रोसेस है आपका। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय ये आपका जो होगा प्रोसेस बेस्ड ऑन फॉलोइंग होगा, यानी कि आपका चेक किया जाएगा Bihar S S B sorry B S C जो है नर्सिंग का चेक किया जाएगा, पोस्ट बीएससी नर्सिंग भी चेक किया जाएगा अगर आपके पास ने डाला है तो, थ्योरी एंड प्रैक्टिकल दोनों का मार्क्स चेक किया जाएगा। यहाँ पे दोस्तों regarding date, time and the venue जो कि डीबीबीपी है और communicated the their registration email, यानी कि जो भी आपको रजिस्ट्रेशन हुआ है उसमें जो मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी वगैरह सब कुछ चेक किया जाएगा। ये प्रोसेस है यहाँ पे, ठीक है। अब आगे चलते हैं दोस्तों यहाँ पे, और यहाँ पे मैंने जैसे बताया कि आपका फीस चार्ज कुछ नहीं लग रहा है, पैंतीस साल से उम्र आपका कम होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। और सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी सीएचओ का वैकेंसी है, जहाँ पे आपको स्नातक डिग्री मांगी गई है नर्सिंग में, और साथ में आपके पास इंटीग्रेटेड कोर्स होना चाहिए सीसीएचएन में। तो ये जो है आपका जो राज्य या फिर भारत सरकार की तरफ से जो परिषद के एकत्रित पाठ्यक्रम के लिए रजिस्ट्रेशन होता है वो मांगा गया है। तो ये सारी जानकारी यहाँ से दी गई है दोस्तों इस फॉर्म को भरने को लेकर, जो कि हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से सारी डिटेल बता दी है। अपर एज लिमिट मैंने आपको जैसे बताया कि पैंतीस साल से ऊपर नहीं होना चाहिए। एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे फीस नहीं लग रहा आपसे, यहाँ पे भरने को नहीं कहा जा रहा है फॉर्म का फीस। अपना फोटो, सिग्नेचर और पासिंग सर्टिफिकेट जो है आपको डालना है हाई स्कूल का, फर्स्ट ईयर का, फाइनल ईयर का मार्कशीट भी डालना है आपको बीएससी नर्सिंग का, और सर्टिफिकेट वगैरह जो भी यहाँ पे मांगे गए हैं जो एक्सेंचर टू और थर्ड में दिए गए हैं उनको भी। साथ में एक आधार कार्ड का फोटोकॉपी भी आपको लगाना है, नर्सिंग सर्टिफिकेट का रजिस्ट्रेशन जो आपने किया है और यूपी नर्स मिडवाइफ काउंसिल का स्लिप भी आपको लगाना है यहाँ पे। तो ये सारे डॉक्यूमेंट जो है आपसे यहाँ पे मांगे जाएंगे, तो जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे वही के माध्यम से सिलेक्शन प्रोसीजर भी आपका किया जाएगा। फोटोग्राफ का जो साइज है वो चेक कर लीजिएगा, सिग्नेचर भी यहाँ पे जो है ब्लैक या ब्लू पेन से होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। Photograph must be recent photo होना चाहिए और ये तीन मंथ से पुराना भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। कैटेगरी जो है आपका और एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो है और रेलिवेंट सर्टिफिकेट जो है ये आपको स्कैन कर लेना है और स्कैन करके जो है आपको क्लियरली विजिबल होना चाहिए, ध्यान रखिएगा, और उसको अपलोड भी करना है। और यहाँ पे दोस्तों एक दिया गया है tie breaking criteria, in case tie of marks, जो कि आपका मार्क्स किसी के साथ टाई होता है तो more than candidate one candidate the resolution will be done following. देखिए कि आपका अगर कोई मार्क्स टाई होता है तो candidate older in date of birth, यानी कि जो बड़े होंगे उनको प्रायोरिटी दिया जाएगा in the play in the place higher, जी हाँ, और the candidate in age of the seniority will be placed higher, मतलब कि जो बड़े हैं और वो आपसे पहले ही अपना सी एच ओ कंप्लीट कर रखे हैं तो उनको प्रायोरिटी दिया जाएगा। In case the mention ए, यानी कि आपका जो ये वाला अगर है, साथ ही साथ candidate with the name alphabetically order, अगर ऐसा होता भी है उसमें भी अगर टाइप करते हैं आप लोग, है ना, तो आपको अल्फाबेटिकली नाम से आपको पहले वाले जिसका नाम होगा उसको चूज किया जाएगा। श्योरिटी बॉन्ड होगा यहाँ पे दोस्तों ढाई लाख का, जो कि नॉन जुडिकल स्टैम्प पेपर पे होगा, सौ रुपये का स्टैम्प पेपर लगेगा यहाँ पे जी हाँ। और इस पे आपका जो है बॉन्ड होगा कि आप यहाँ पे एक ढाई लाख का बॉन्ड करेंगे, जो कि आपके आप बीच में इस जॉब को ना छोड़ें जब आपका सिलेक्शन होता है तो। ये आपका एक्सेंचर सर्टिफिकेट है जिसको कि आप लोग को निकालना होगा प्रिंट करके, और ये नोटिफिकेशन इसी के माध्यम से जो है अपना जो है सर्टिफिकेट क्लियर करके लाएंगे आप लोग, ठीक है। जैसे कि आप लोगों का प्रिंसिपल का सिग्नेचर और साइन होना चाहिए, यहाँ पे सील होना चाहिए, जो कि आपका रजिस्ट्रेशन वाला सर्टिफिकेट है। और ये आपका प्रमाण पत्र है कास्ट को लेकर यहाँ पे अपडेट किया गया है। फिलहाल ये सेंटर्स हैं जो कि दिए गए हैं यहाँ पे दोस्तों, कोड है उसके साथ में दिए गए। तो ये फिलहाल अपडेट है दोस्तों NHM के लिए उत्तर प्रदेश की CHO यानी कि कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर की वैकेंसी है, जो कि कैटेगरी वाइज निकाली गई है। 4000 पदों की बम्पर बहाली थी, जिसके बारे में हमने आपको सारी जानकारी यहाँ से दी है। तो अभी इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके कोई डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। जय हिंद।